हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम लोग bsc 3rd semester के केमिस्ट्री का Previous Year Question Paper आपके सामने डिस्कस करने वाले हैं। जो पेपर है, इस पेपर का नाम है chemical dynamics and coordination chemistry. ठीक है, इसके बारे में आपको समझना है। जो आपका ये पेपर है ये 75 मार्क का है, जिसको सॉल्व करने के लिए आपको 3 घंटे की टाइमिंग दी गई थी। ठीक, पेपर का नाम मैंने बता ही दिया, chemical dynamics and coordination chemistry. ठीक, पेपर कब हुआ था? जनवरी 2023 में, bsc 3rd semester या फिर आप कह सकते हैं कि सेकेंड ईयर का एग्जाम। ठीक है, और ये जो पेपर है यह वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का है, जो कि जौनपुर में है। उसके द्वारा पेपर कंडक्ट कराया गया था जनवरी 2023 में। हर पेपर की तरह यह पेपर भी 3 सेक्शन में डिवाइड है, section A, B and C. First section है आपका very short answer type question, यानी कि आप कह सकते हैं कि अति लघुत्तरीय प्रश्न। जो ये very short answer type question है, इसमें आपको 10 क्वेश्चन दिए गए हैं। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको 2 मार्क दिए जाएंगे। जो एक क्वेश्चन है आपको इसको 50 वर्ड में यानी कि 50 शब्दों में लिखना है। ठीक, तो पहले पूछा आपको, पहला क्वेश्चन आपका है define the molecularity of a reaction. आणविकता क्या होती है, उसके बाद अभिक्रिया की आणविकता क्या होती है। ठीक है, जैसे कोई रिएक्शन है उसकी आणविकता कितनी है, मॉलिक्यूलरिटी कितनी है, उसके बारे में आपको बताना है कि वह होता क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट द ले चैटलियर के सिद्धांत, sorry write the Le Chatelier principle. ठीक, ले चैटलियर के सिद्धांत को आपको बताना है कि वो होता क्या है। Write the statement of phase rule, जो फेज रूल होता है उसके स्टेटमेंट को बारे में बताना है, यानी कि उसके बारे में आपको विवरण बताना है उसके बारे में। यानी कि आप कह सकते हैं कि जो स्टेट रूल होता है, स्टेट फेज ऑफ रूल होता है, ठीक, यानी कि आप कह सकते हैं कि फेज रूल के बारे में आपको बताना है, प्रावस्था के नियम के बारे में लिखना है आपको। Write the van der Waals equation for 1 mole of gas, एक मोल गैस के लिए, ठीक है, एक मोल गैस के लिए वान डर वाल का समीकरण आपको लिखना है, इक्वेशन मतलब समीकरण होता है। फिर आपसे पूछा है write the short note on dipole dipole interaction, ध्रुवी और ध्रुवी इन दोनों के बीच में किस प्रकार से अंतःक्रिया होती है, इंटरेक्शन होता है, इसके बारे में आपको बताना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है what is the coordination number, समन्वय क्या होता है, उसकी संख्या क्या होती है, सामान्य संख्या क्या होती है, उसके बारे में आपको बताना है कि कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है। ठीक, फिर आपसे पूछा है write the limitation of balancing bond theory. ठीक है, संयोजकता बंध सिद्धांत की क्या क्या सीमाएं थी उसके बारे में आपको लिखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज द मैग्नेटिक, ठीक है, सब्सपिलिटी, ठीक है, सब्सेप्टिबिलिटी, संवेदनशीलता, सॉरी चुंबकीय संवेदनशीलता क्या होती है, इसके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा आपसे write the spin selection rule. ठीक है, स्पाइन सिलेक्शन रूल क्या होता है इसके बारे में आपको बोलना है, लिखना है मतलब। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by liquid crystal, तरल स्फटिक या लिक्विड क्रिस्टल क्या होता है, आप उससे क्या जानते हैं उसके बारे में आपको लिखना है। सेक्शन बी आता है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन कितने मार्क का है, थर्टी फाइव मार्क का है। एक क्वेश्चन को लिखने के लिए आपको दो सौ वर्ड देना है और पाँच क्वेश्चन अटेंड करने हैं सेवन क्वेश्चन में से। ठीक है, आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप के थ्रू, हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine five nine eight three zero eight zero four four के फोर फोर पे आप व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप इस पेपर को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Write the different method of determination of order of reaction, अभिक्रिया के क्रम निर्धारण के विधियों को बताइए। जैसे कोई अभिक्रिया है, अब आप उसको ऑर्डर में लिखना चाहते हैं कि पहला कौन सा होगा, उसके बाद कौन सा होगा, उसके बारे में आपको लिखना है कि क्या-क्या आप चीज़ें देखेंगे, उसके बेस पे आप किसी चीज़ को ऑर्डर में कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the postulate of kinetic theory of gases, गैसों के गति सिद्धांत के तत्वों को लिखना है आपको। नेक्स्ट आता है discuss the Werner theory and sorry Werner theory of coordination. फिर है आपका कॉम्प्लेक्सेस यानी कि यौगिक, उपसहजो संयोजक यौगिकों के वर्नर के सिद्धांत को परिभाषित कीजिए। नेक्स्ट आता है discuss metal ligand bonding of octahedral complexes, अष्टफलक यौगिकों के धातु लिगेंड बंधों को परिभाषित कीजिए, आपका ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है write some application of gel, gel के कुछ अनुप्रयोग या फिर आपके साथ उपयोगों को बताना है आपको।
फिर आपसे पूछा है discuss geometric isomerism in octahedral complexes, अष्टफलक यौगिकों की ज्यामिति सामान्यता, इन सब के बारे में आपको बताना है। Discuss type of magnetic behaviour, चुंबकत्व व्यवहार कितने प्रकार के होते हैं, उस यानी कि चुंबकत्व व्यवहार कितने प्रकार के हैं उसके बारे में आपको लिखना है। फिर आपसे बोला गया है discuss law of corresponding statement, संगत अवस्थाओं के नियम को बताइए, वो होता है क्या है। नेक्स्ट है आपका answer, section C long answer type question, ठीक, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसको करने के लिए आपको 500 वर्ड चाहिए, यानी कि 500 वर्ड में लिखना है। तो क्वेश्चन आपको डिस्कस करना है, इसमें से इसे एक क्वेश्चन के लिए आपको 10 मार्क मिलेगा। पहला पूछा है क्रिस्टल फील्ड थियरी क्या होती है, ठीक, write the crystal field splitting in octahedral complexes, crystal क्षेत्र की सिद्धांत को समझाइए। फिर उससे बाद पूछा है अष्टफलक यौगिकों के क्रिस्टल क्षेत्र में विघटन बताना है। नेक्स्ट है explain the spectrochemical series, spectri sorry spectri spectrochemical जो रासायनिक श्रेणियां होती हैं उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, बताना है। नेक्स्ट है write the short note on ambi ambident ligand क्या होता है, एम्बिडेंट लिगेंड क्या होता है, मीन फ्री पाथ क्या होता है, स्यूडो यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन क्या होता है, छद्म एकाणुक अभिक्रिया, ठीक। नेक्स्ट है नामनक्लेचर यानी कि इसका यूपीएससी नेम लिखना है। नेक्स्ट है आपका write the substitution reaction of square planar complex, ठीक, यानी कि वर्ग समतलीय यौगिकों के परिस्थापन प्रक्रिया को बताना है। तो ये पूरा आपका पेपर था bsc 3rd semester का, ठीक, जो मैंने आपके सामने डिस्कस किया है। अगर आपको इसका पेपर चाहिए तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर टेलीग्राम के थ्रू आप इसको प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी नए टॉपिक के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशंस मिलते रहे। और आपकी बीएससी, हाँ अगर आप बीएससी zoology बॉटनी की तैयारी करना चाहते हैं, सॉरी डबल ओ हो गया, बॉटनी और जूलॉजी का, ठीक है, इसकी कंप्लीट तैयारी कराई गई है। प्ले लिस्ट में आपको इसका वीडियो मिल जाएगा। बॉटनी का लगभग 80 वीडियोज़ है, 80 वीडियोज़ है, आप देख लीजिएगा, आपका 100% क्वेश्चन वहाँ से मिल जाएगा।
zoology का भी पढ़ा दिया गया है सारा कुछ, आप देख लीजिएगा, वहाँ से भी आपके सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। ठीक, प्लेलिस्ट बना दी गई है थर्ड सेमेस्टर की और सॉरी थर्ड सेमेस्टर में जूलॉजी बॉटनी दोनों की। ठीक, केमिस्ट्री हमारे यूट्यूब पे नहीं पढ़ाई जाती है, बच्चों के कहने पे हम Previous Year Question Paper आपके सामने डिस्कस कर ले रहे हैं। ठीक, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ और नए वीडियो के साथ।